हेलो दोस्तों, Gaytri ki rasoi में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाएँगे पोहे के चिल्ले। तो पोहे के चिल्ले बनाने के लिए हमें क्या-क्या सामग्री चाहिए तो आइए हम देख लेते हैं। तो हमने एक कटोरी ये सूजी ले ली है और ये दो चम्मच के करीब मैंने ओट्स ले लिया है। तो अब इन सारी चीज़ों को जो है मिक्स करेंगे, लेकिन उससे पहले जो है ये दोस्तों जो मैंने कटोरी में सूजी ले रखी है, ये पोहा मैंने इसी कटोरी से दो कटोरी भर के पोहा लिया है। तो दो कटोरी पोहा, एक कटोरी से मतलब थोड़ा कम सूजी और दो चम्मच के करीब ओट्स। तो दोस्तों मैंने पोहा धो लिया है और धोने के बाद अब इसको जो है इन सारी चीज़ों को मिक्सी में पीसेंगे। तो ये मिक्सी में पोहा डाल लूँगी और हम आधा मतलब हमारा सामान ज़्यादा है तो हम आधा आधा करके पीसेंगे। तो सूजी आधी डाल ली है और इसमें पानी डालेंगे दोस्तों। पानी डालने के बाद अब दोस्तों मैंने आलू उबाल के रखे थे तो इसमें आलू भी डलते हैं, तो ये मैं थोड़े से आलू डालूँगी। तो चार से पाँच पीस, पाँच से पाँच पीस करीब मैंने आलू ले लिए। इस सारे बैटर को मैंने दो बार में पीसा है दोस्तों। तो दोस्तों इस पेस्ट में अब हम डालेंगे सब्जियाँ। तो दोस्तों आइए हम सब्जियाँ देख लेते हैं। तो सब्जियों में दोस्तों ये मैंने जो है आ, हरा धनिया लिया है, धनिया पत्ता, और दो चम्मच के करीब मैंने ये बीन्स काट लिए हैं दोस्तों। तो दोस्तों जो है इन सारी सब्जियों को हमें बारीक काटना है। तो देखिए मैंने का, कैसे काट रखा है। और ये मैंने शिमला मिर्च दो चम्मच के करीब, मतलब तीन चम्मच के करीब होगा, और ये तीन चम्मच के करीब, तीन से चार चम्मच के करीब पत्ता गोभी, और ये प्याज मैंने काटा है। तो देखिए दोस्तों प्याज मैंने बिल्कुल बारीक काट लिया है। तो एक प्या-, एक मीडियम साइज के करीब प्याज है। तो इन सारी सब्जियों को दोस्तों उस पेस्ट में हम मिला देंगे। तो देखिए दोस्तों जो भी आप, जो हमारे मतलब जो भी सब्जी आप डाल सकते हैं आप अपने हिसाब से डाल लीजिए। और तो चलिए दोस्तों अब हम इन सब्जियों को उस पेस्ट में मिला देते हैं। तो ये हम प्याज डाल देंगे, शिमला मिर्च, और ये बीन्स भी डाल लेंगे, और धनिया, और ये पत्ता गोभी भी डाल देंगे। तो इन सारी सब्जियों को हम मिला देंगे। उससे पहले हम इसमें नमक डाल लेंगे और हींग। तो दोस्तों ये स्वाद अनुसार मैंने जो है इसमें ये स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे और इसमें थोड़ी सी हींग डाल देंगे दोस्तों, और ये कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। तब सारी चीज़ों को हम, सारी सब्जियों को जो अच्छे से इसको मिला देंगे। तो दोस्तों अगर हमें पानी की ज़रूरत होगी तो हम पानी डालेंगे। तो दोस्तों देखिए अभी हमारा पेस्ट जो है थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो इसमें हम पानी डाल के थोड़ा सा मिक्स, मतलब इसको हल्का सा पतला घोल करेंगे। तो ये देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं हमें कैसा चाहिए। तो थोड़ा सा दोस्तों और इसमें पानी डालेंगे।
तो आप देखते जाइए दोस्तों, हमें इसमें कितना पानी डालना होता है। तो बस दोस्तों, हम इतना ही पानी डाल के अब इसको रेस्ट पे छोड़ते तब तक हम दोस्तों चटनी तैयार कर लेते हैं। तो आइए चटनी। तो इसको दोस्तों हम दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं, रख देते हैं। तो ये हमने चटनी के लिए सामग्री ले ली है। ये मैंने प्याज ले लिया और टमाटर ले लिए हैं, सूखी लाल मिर्च, करी पत्ता और ये चने की दाल। तो दोस्तों चने की दाल इस चटनी में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए अब हम कढ़ाई चढ़ाते हैं। ये मैंने कढ़ाई चढ़ा दी और कढ़ाई में तेल डाल देंगे। तेल को हम हल्का सा गर्म करेंगे, हमें तेल ज़्यादा गर्म नहीं करना दोस्तों। तो ये हम चने की दाल को डाल देंगे, इसको हल्का सा चलाएँगे और इसमें सूखी लाल मिर्च डाल देंगे। अब सूखी लाल मिर्च को भी हम बहुत कम ही चलाएँगे। उसके बाद जो है बिल्कुल आँच को बिल्कुल दोस्तों एकदम मीडियम रखना है। और अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। नहीं, उसके हाँ ये करी पत्ता डाल दिया है, तब हम प्याज डालेंगे। प्याज डाल के दोस्तों इसको हम मतलब भून, धीमी आंच पे भूनेंगे। तो भूनने के बाद देखिए दोस्तों हमारा प्याज हल्का सा ब्राउन हुआ है। अब हम इसमें जो है टमाटर डाल देंगे। तो ये देखिए दोस्तों हमने टमाटर भी डाल दिए। ये चटनी हम दोस्तों हमारी बहुत ही अच्छी बन के आती है। तो हम टमाटर डालने के साथ ही इसमें थोड़ी सी, थोड़ा सा पानी डालेंगे दोस्तों। इससे क्या होगा, हमारी चटनी जो है टमाटर अच्छे से गलने लगेंगे। तो अब दोस्तों हमने इसमें दोस्तों जब हमने प्याज डाला था उसी टाइम हमने नमक डाल दिया था दोस्तों। तो आप भी नमक डाल देना, मतलब मैंने वो दिखा, मैं वो मेरा फ़ोन जो है मैं दिखा नहीं पाई। तो आप नमक चटनी में बस नमक ही डलता, बाकी कुछ नहीं। बाकी हम तड़के में बाकी सामान जो भी कमी होगी हम तड़के में डाल लेंगे। तो हम बैटर देख लिए हैं और चटनी को उधर साइड में चढ़ा दिए हैं और दूसरी तरफ मैंने ये पैन रख लिया। तब हम पैन को जो है गर्म होने देते हैं, इसमें तेल डाल देंगे। तेल डालने के बाद हम वही बैटर जो है इसमें डाल देंगे। तेल को मैंने फैला दिया है दोस्तों। अब देखिए दोस्तों इसमें हम पेस्ट डालते हुए इसको फैलाते हुए चले जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको इसमें थोड़ी सी दिक्कत आए और कुछ भी हल परेशानी हो तो इसमें हल्का सा दो चार, दो से चार चम्मच आटा डाल देना, उससे आपका जो है पलटने में, उलटने पलटने में आपको दिक्कत नहीं होगी। तो अभी हमारी चटनी दोस्तों पक गई है। तो हम इसमें जो है मैं, मैं पानी मैंने गर्म करके रख लिया था। तो हम इसमें गर्म पानी डालेंगे दोस्तों, क्योंकि अगर मान लो बाई चांस हमारी चटनी बचती है तो इसको हम फ्रिज में चार से पाँच दिन के लिए रख सकते हैं। तो गर्म पानी ज़रूरी है इसमें डालना। तो ये मैंने चटनी को पीस लिया दोस्तों और इसमें अब हम तड़का लगाएंगे। तो उससे पहले हम देख लेते हैं दोस्तों अपना पोहे का चिल्ला। तो दोस्तों इसको हम पोहे का चिल्ला बोलते हैं। तो अब हम तड़के के लिए चम्मच ले, चमचा ले लेते हैं। इसमें हम राई डालेंगे, हींग डालेंगे और करी पत्ता डालेंगे दोस्तों। तो दोस्तों इसको हल्का सा ठंडा होने के बाद इसको हम इसमें चटनी में डाल देंगे। तो दोस्तों मैं दिखा नहीं पाई, आप राई डाल देना, हींग डाल देना और करी पत्ता, बस तीन चीज़ें डाल के तड़का लगा देना।
सरस मतलब काली राई। तो ये देखिए दोस्तों, हमारी चटनी हो गई है। अब हम अपने चिल्ले को पलटेंगे। तो दोस्तों, चिल्ला हमें कैसे पलटना है तो अब आप आप लोग देख लीजिए ध्यान से। एक हम प्लेट रखेंगे और ये कपड़ा ऊपर से रख के ऐसे हमें पैन को घुमाते हुए रख लेना है। और फिर देखिए दोस्तों, कितने आराम से जो है पलट जाता है और ऐसे ही प्लेट से हम दू, दूसरी तरफ़ से डाल देंगे। तो बहुत ही आसान है दोस्तों, चिल्ला पलटना कोई दिक्कत नहीं होती और दोबारा में हमें प्लेट लगाने की ज़रूरत नहीं होती दोस्तों। और साइडों में हमें तेल डाल देना है ताकि दूसरी तरफ़ भी हल्का सा तेल लग जाए हमारा। और इसको ढक के फिर से छोड़ देंगे एक से दो मिनट के लिए और खोल के इसको हाथों से, चम्मच से जैसे भी आप घुमा पाएँ घुमाते जाइए। ये देखिए दोस्तों, दूसरी बार में हम ऐसे आराम से पलट जाता है, कोई दिक्कत, एक ही बार जो है हमें फ़र्स्ट में ही मतलब पहली बार में ही इसको प्लेट लगा के पलटना पड़ता है। बाकी हम इसको चम करछी से ही उलट पलट करते पका लेंगे। तो देखिए दोस्तों, अब हम कैसे इसको पका लेते हैं। इसको हल्का हल्का जो है ऐसे घुमाते हुए इसको पकाने में दोस्तों थोड़ा सा टाइम लगता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। हम दूसरा चिल्ला भी आप लोगों को बना के दिखा देते हैं। इसी तरह हम सारे चिल्ले जो है बना लेंगे। तो ये पेस्ट डाल लीजिए। तो मैंने दो चम्मच से थोड़ा कम डाला है। इसको मोटा ही, हल्का सा मोटा ही बनता है दोस्तों। इसको ऐसे ही से हम फैला देंगे करछी की सहायता से। शुरू शुरू में दिक्कत होती है दोस्तों, और जब हल्का सा तले में ये पकड़ लेता है तो फैलाने में बहुत ही अच्छी आसानी, मतलब बहुत ही मतलब आसानी होती है इसको। तो आँच को देख, हम आँच को हम मीडियम कर देंगे और हम एक बार देख लेते हैं तो हमारा चिल्ला जो है हो गया है। अब हम इसको प्लेट लेंगे और ऊपर से कपड़ा रखेंगे और पैन को अपने घुमा के ऐसे ही पलट लेंगे। देखिए दोस्तों किस, कितनी आसानी से हमारा चिल्ला जो है पलट जाता है। तो हल्का सा तेल पैन पे डाल देंगे दूसरी तरफ़ भी और ये फिर से पलट मतलब फिर से ढक देंगे इसको। तो दोस्तों इसी तरह से आप भी बनाइए, बहुत ही टेस्टी बनते हैं दोस्तों। तो चलिए अब हम इसी तरह फटाफट सारे मतलब सारे चिल्ले बना लेते हैं दोस्तों।
तो दोस्तों, मैंने सारे चिल्ले इसी तरह बना के तैयार कर लिया है। तो देखिए दोस्तों, अब इसको जो है मैं वही जो चटनी बनाई थी टमाटर प्याज की, उसके साथ सर्व करूँगी। साथ में इसके ग्रीन चटनी भी ले लिए हैं। तो दोस्तों, आप जो भी चटनी बनाएँ, इसको सॉस के साथ हरी चटनी और ये टमाटर की चटनी, जो भी चटनी से आप सर्व करें, बहुत ही अच्छे ये चिल्ले बनते हैं, बहुत ही टेस्टी बनते हैं दोस्तों। एक बार ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें। तो देखिए दोस्तों, हमारे चिल्ले कितने बढ़िया बने हैं। दोस्तों, अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। बाय दोस्तों।